जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों 17 सितंबर को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा और सूर्य अपनी राशि से निकलकर, सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि, बुध की राशि में प्रवेश करेंगे। यहाँ पहले से ही लाल ग्रह कहे जाने वाले मंगल ग्रह विराजमान हैं और अगले 22 अक्टूबर तक इसी राशि में बैठे रहेंगे, यानी कि मंगल जो कन्या राशि है इसी में रहेंगे। तो अब यहाँ सूर्य और मंगल की दोनों की युति होने वाली है। सूर्य 16 अक्टूबर तक कन्या राशि में रहेंगे और मंगल इसी के साथ पूरा एक महीने सूर्य और मंगल की युति होगी। अब अगर सूर्य को देखें तो सूर्य जगत पिता हैं, सूर्य आत्मा के कारक ग्रह हैं, सरकारी नौकरी के मान सम्मान के ऊंची पदवी के कारक ग्रह माने जाते हैं। और मंगल को देखें तो मंगल ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो इंसान को बहादुर तो बनाता ही है, लेकिन साथ में हिंसक भी बनाता है। इसे भूमिपुत्र भी कहा जाता है और मंगल की वजह से इंसान के अंदर क्रोध की अधिकता ज़्यादा देखी जाती है। अब दो इस तरह के ग्रह, ऊर्जावान दोनों ही ग्रह हैं और क्रोध भी दोनों ग्रह दिलाते हैं। तो अब एक महीने तक सूर्य और मंगल दोनों की युति हुई है कन्या राशि में। अब ये युति किस तरह के प्रभाव कुंभ राशि के लोगों पर डालेगी, कुंभ राशि के जीवन में इस एक युति के होने से किस तरह के प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो कन्या राशि की बात कर रहे हैं हम, और कन्या राशि जो है आठवीं राशि है। आठवें भाव में आपके मंगल हैं और आठवें भाव में 17 सितंबर से इन दोनों ग्रहों की युति एक साथ हो जाएगी। आठवां भाव जो होता है ये होता है आपके अचानक से होने वाली घटनाओं का भाव, अचानक से लाभ हो जाना, अचानक से हानि हो जाना और कुछ बदलाव भी इसी राशि से, इसी भाव से देखे जाते हैं। गूढ़ विद्याओं का अध्ययन, शोध आदि, इन सभी, ये जो सभी चीज़ें हैं ये इस भाव, आठवें भाव से ही देखे जाते हैं। तो यहाँ सूर्य और मंगल दोनों एक साथ बैठेंगे। अब ये दोनों यहाँ बैठकर कैसे प्रभाव देने वाले हैं, तो ऐसी स्थिति में पावरफुल ग्रह होने के बावजूद आपको अपनी मेहनत पर ज़्यादा विश्वास करना होगा, अपने प्रयासों पर ज़्यादा ध्यान देना होगा, खाली भाग्य के भरोसे नहीं बैठना है। जितना अधिक आप प्रयास करेंगे, निरंतर प्रयास करेंगे, तब जाकर आपको उन आपके भाग्य सपोर्ट कर पाएगा। तो कहने का तात्पर्य है कि भाग्य के भरोसे न बैठकर कर्म पर ज़्यादा विश्वास रखें। जितना कर्म करेंगे उसी के अनुसार रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये दोनों ग्रह ऐसे ग्रह हैं जो इंसान के अंदर क्रोध की भावना पैदा कर देते हैं, आपके अंदर अहम की भावना पैदा कर देते हैं।
तो आठवें भाव में वैसे बैठे हैं। अब आठवें भाव में बैठकर ये कुछ तरह की चिड़चिड़ाहट आपके मन में दे सकते हैं, कुछ दिक्कतें दे सकते हैं और ज़्यादा दिक्कतें ये स्वास्थ्य संबंधी दे सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हुई या वाहन चलाते समय परेशानियां हुई तो इनको ध्यान रखना होगा। और जो इस राशि के स्पोर्ट्स से जुड़े लोग हैं, जो खिलाड़ी हैं, उनको अपनी ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी, अपने स्वास्थ्य का, अपनी हर चीज़ पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। दूसरी तरफ मंगल जो हैं ये यात्राओं का भी योग बनाते हैं, तो सूर्य के साथ बैठने से व्यापारिक यात्राएं ज़्यादा हो सकती हैं। व्यापार के सिलसिले में ज़्यादा यात्राएं करनी पड़ेंगी और लेकिन ये व्यापारिक यात्राएं होंगी वो अच्छी रहेंगी आपके लिए, व्यापार में अच्छे लाभ प्राप्त कर पाएंगे। अब जब करियर से आप जुड़े हुए हैं, नौकरी करते हैं, तो नौकरी में किसी भी तरह की जल्दबाजी नहीं करनी है और जल्दबाजी में तो निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना है। इन सारी चीज़ों से आपको बचना होगा। अब आर्थिक रूप की बात करें तो आठवां भाव किस चीज़ के लिए जाना जाता है? अचानक से होने वाली घटनाओं के बारे में। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए अचानक से लाभ होने की संभावनाएं ज़्यादा होंगी। जब आपने सोचा ना हो तब आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है, जो आपको खुशी देगा। इस एक महीने के अंतराल में आप दान पुण्य करने की तरफ भी ज़्यादा रहेंगे। और सूर्य का जो प्रभाव होता है, अगर आप सूर्य के उपाय करते हैं तो बड़े ही पावरफुल उपाय होते हैं सूर्य के। रिलेशनशिप पर नज़र डालें तो रिलेशनशिप बहुत अच्छी रहेगी इस दौरान। ये समय आपके पार्टनर के साथ अच्छा समय आप बिताएंगे, पारिवारिक स्थितियां आपकी बेहद अच्छी रहेंगी। आपके कुछ रिश्ते जिनमें कुछ समस्याएं चल रही थी, तो ये दोनों ग्रहों की एक साथ युति जो है आपकी इन स्थितियों को बेहतर बनाने में मदद करेगी। आपके परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंधों में सुधार होता दिखेगा। इस दौरान सबसे अधिक सुख की प्राप्ति आपको अपने पारिवारिक जीवन में आने वाली है। आनंदित समय आप अपने पूरे परिवार के साथ गुजार सकते हैं। तो इन चीज़ों के लिए ये जो समय अच्छा है। अब अगर स्टूडेंट्स की बात की जाए कि स्टूडेंट्स के लिए ये समय कैसा रहेगा, तो स्टूडेंट्स को मेहनत करनी है, अपनी हर चीज़ पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ मंगल कुछ ना कुछ आपके लिए ऐसी कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं जिससे आपका ध्यान अपनी पढ़ाई से हट जाए, तो आपको ज़्यादा फोकस्ड रहने की आवश्यकता होगी। जो हायर एजुकेशन से जुड़े बच्चे हैं उनको ज़्यादा सावधानी इस दौरान रखनी होगी। और यदि आप अपनी कोई चल अचल संपत्ति बेच रहे हैं तो उसमें भी आपको ध्यान रखना होगा। कोई अगर कानूनी मुकदमा चल रहा था तो उस कानूनी मुकदमे को लेकर भी आपको सावधानी रखनी है। राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं तो राजनीतिक गतिविधियां अच्छी रहेंगी। राजनीति के क्षेत्र में आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपको कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी भी सौंपी जा सकती है, तो इन चीज़ों में अच्छा रहेगा।
और व्यक्तिगत जीवन की यदि हम बात करें तो व्यक्तिगत जीवन में स्थितियाँ जो हैं उतार चढ़ाव वाली रहेंगी पूरे महीने में, यानी ये एक फ्लक्चुएशन होता रहेगा, कभी अच्छा है कभी आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो गई है। तो इन सभी चीज़ों को ठीक करने के लिए आपको मंगल और सूर्य इन दोनों के ही उपाय करने चाहिए। इन दोनों के उपाय करने से आपकी स्थितियाँ जो हैं वो अच्छी हो सकती हैं। विवाहित लोगों की बात करते हैं। विवाहित जातकों के लिए इस दौरान आपके जो जीवन साथी है उसके अंदर थोड़ी अहम की भावना देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से सामंजस्य खराब हो सकता है। तो उनकी इस चीज़ को भी थोड़ा आपको कंट्रोल करने की कोशिश करनी होगी या फिर समझाने की, या जिस तरह भी आप स्थितियों को संभाल सकते हैं। कुछ आपके जीवन में बदलाव भी होंगे, कार्यक्षेत्र में बदलाव हो सकता है, आपकी नौकरी में बदलाव हो सकता है। आप इस दौरान अचानक से यात्राओं का योग आपके लिए बन सकता है, यात्रा की योजना बना सकते हैं। अचानक से ही स्थितियों को आप निर्मित कर पाएंगे, अचानक से ही कुछ ऐसी परिस्थितियां बनेंगी कि आपको लाभ भी होगा और आपको यात्रा भी करनी पड़ सकती है और आपकी प्लानिंग में परिवर्तन भी हो सकता है। यानी प्लानिंग आपने कुछ की है लेकिन वो प्लानिंग एकदम से चेंज हो गई, तो ऐसी भी स्थितियां रहेंगी। अब उपाय की बात कर लेते हैं, आपके लिए क्या उपाय अच्छे होंगे। सूर्य के उपाय के लिए आपको सूर्योदय के समय मंदिर में गुड़ का दान करना है। गुड़ का दान करें या गेहूं का दान भी कर सकते हैं। और मंगल के उपाय के लिए आपको मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना है, हनुमान जी को भोग लगाना है या फिर लाल मसूर का दाल का दान करना है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।